रिसेंट में दिल्ली हाई कोर्ट ने एक परिवार के ऊपर FIR को रद्द करने के लिए उस पर एक बेल देने के लिए उस पर अनोखी शर्त लगाई। आइए जानते हैं क्या थी ये शर्त और क्या था ये मामला। केस का टाइटल है Om Kumar and ORS versus state of Delhi. Case की सुनवाई जस्टिस अनूप कुमार मेदिनिरत्ता की बेंच कर रही थी। दिल्ली हाई कोर्ट ने 2 मई 2024 को एक अनोखा फैसला सुनाया, जिसमें CrPC के सेक्शन 284 के आवेदन के तहत विचार किया गया था, जिसमें एक पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई IPC के सेक्शन 323, 354, 452, 506 और 34 IPC के तहत FIR को रद्द करने की मांग की गई थी। और इसी मामले में विचार करते हुए कोर्ट ने कहा कि कोर्ट के लिए किसी भी मामले में बेल देने से पहले उस मामले की गंभीरता को देखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि कई अपराध ऐसे होते हैं जैसे कि हत्या, बलात्कार, डकैती। इसमें अगर समझौता हो भी जाए तब भी इसमें FIR को रद्द नहीं किया जा सकता। लेकिन कुछ अपराध ऐसे होते हैं जो भुलाए जा सकते हैं और समाज पर इनका बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ता। उन्हें CrPC के सेक्शन 482 के तहत सुना जा सकता है। ये मामला 23 फरवरी 2015 का है, जहां पर डिफेंडेंट ने आरोप लगाया कि उसके पड़ोसी और उसकी फैमिली के मेंबर्स ने उसे और उसके परिवार के सदस्यों पर हमला किया था, जिसमें छेड़छाड़ भी हुई और मारपीट भी हुई। इस घटना के बाद अलग-अलग धाराओं के तहत FIR को दर्ज किया गया था, जिसके बाद कोर्ट में उन दोनों पार्टियों के बीच समझौता हो गया था। और क्राइम के नेचर को देखते हुए जस्टिस मेदिनिरत्ता ने कहा कि ये समझौता पार्टियों के बीच जब भी होता है समाज में एक बढ़ावा मिलता है और जब पार्टियों के बीच समझौता हो जाता है तो सजा की संभावना भी कम हो जाती है। उन्होंने एक अनोखी शर्त लगाते हुए कहा कि उन्हें दिल्ली के सरकारी पार्कों में 3 फीट ऊंचाई तक के 50 पौधे लगाने होंगे और ये पौधे किसी अधिकारी की देखरेख में लगाए जाएंगे और उन पौधों की तस्वीरें भी खींची जाएंगी और एक इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर इसकी रिपोर्ट 8 हफ्तों के भीतर कोर्ट में जमा भी करवाएगा। और अगर पार्टीज ने पेड़ लगाने के निर्देश का पालन नहीं किया तो याचिकाकर्ताओं पर पच्चीस हजार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। तो ये था दिल्ली हाई कोर्ट का लेटेस्ट जजमेंट। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।